चुनाव से ठीक पहले यूपी में मंदर को लेकर सियासत चुरू हो गई है इस बार समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने नई बहस छेड़ दी है बाबा विश्वनात मंदर में तनाथ पुलिस कर्मियों की नई ड्रेस पर अखिलेश ने घोरा पत्ती जताई सवाल यह कि अखिलेश को पुलिस की वेश भूशा से दिक्कत है या फिर श्रिंगार गौरी में आम भक्तों के पूजा करने से क्योंकि यही अखिलेश हैं जिनकी सरकार ने बाबा विश्वनात मंदर से सटे ग्यान वापी मंदर में बारिगेडिंग लगवाई थी उत्साल है उत्सव है आनन्द है बनारस की गलियों में आस्था नया आकार लेएं क्योंकि एक साल की प्रतिक्षा की पुर्णता का दिन इस बहु प्रतिक्षित पल को एतिहासिक बनाने के लिए भक्तों की भीड़ दूती अपने आराध की आराधना के लिए जब आराधक का हुजोम उम्रा हुआ है ज्यानवापी के बाहर तब इसी पनारस की एक तस्वीर सोचल मीडिया पर सियासत को विस्तार बाबा विश्वनात के दर्बार की इस तस्वीर के जरिये सुबे की सरकार को सवालों के चक्रवियों में खड़ा करते हैं बाबा विश्वनात के दर्बार में सुरक्षा कर्मियों को लेकर सपा सुप्रीमो अकलेस यादों ने क्यों सवाल उठाएं इसे लेकर यूपी में किस तरीके की सियासत हो रही है कि सब कुछ हम आपको विस्तार से समझाएंगे लेकि उसके पहले ये जान लीजिए कि चैत्र नवरात्री के चतुर्थी के दिन ग्यारवापी परिसर इस्तित मासिंगार गौरी का जब पट खुला तो किस तरीके से उसके कुजा पाट के लिए स्त्रधालों की भीड उमड जहां हर साल चैत्र नवरात्र के चौथे दिन भक्त पूजा करने के लिए पहुँचते हैं इस बार भी इस पवित्र दिन सुबह सही श्रधालों की भीड उमड ने लेगी जो जयनवापी के इंतर मास लिएधालों के लिए खोले जाते हैं और इस वक्त जो हिंदू पसे जुड़े वे जो लोग है जो चारो महिलावादी हैं जिन्होंने मास लिएधालों के नियमिद दरसन पूजन की इजाज़त के लिए वारानसी की डिस्टि कोर्ट में एक या के लिए इस वक्त कासी विष्वात्मंदी या निज्ञानवापी परफ़त की हो जा रहे हैं तो आज हो रहा है इसको जो है 355 दिन करवा है ऐसे हम लोगे कामना है इसलिए आज का दिन बहुत महत्पूर्ण है दरसल माच श्रिंगार गौरी के प्रतिदिन पूजा की आजिका अदालत में है 18 अगस 2021 को पांच महिलाओं ने सिविल जच के सामने एक वाद दायर किया था महिलाओं ने ग्यानवापी मस्जित के बगल में बने श्रिंगार गौरी मंदिर में रोजाना पूजा दर्शन की मांग की थी याजिका करताओं की मांग पर ग्यानवापी परिसर का सर्वे कराने का आदेश दिया गया था अदालत के आदेश पर मई दोहजर पाईस में ग्यानवाफी मस्जित का सर्वे किया गया था ग्यानवाफी परिसर में कई सनातनी सबूत मिलने के दाबों के बावजूद मास्रिंगार गौरी की प्रतिदिन पूजा अर्चना वाली याचिका अब भी अदालतों की परिक्रमा ही कर रही थे लेकिन इस परिक्रमा के भी जब सालाना पूजा करने के लिए भग्ध माता के दर्बार में बहुचे थे तो जाहिए थे हाला कि हमेशा से ऐसा नहीं था करीब तीन दशक पहले यहीं पर इसी मास्रिंगार गौरी की हर रोज बूजा हुआ कर दे 1993 में मुलायंज इंसरकार ने ग्यानवापी की बेरिकेडिंग करने का आदेश दिया ग्यानवापी की पश्चिमी दिवार पर मौजूद मास्रिंगार गौरी की प्रतिमा भी बेरिकेडिंग के अंदर ही आदेए इसके चलते दर्शनाटियों को वहाँ जाकर दर्शन पूजन करने से रोग दिया गया इसके खिलाफ हिंदू आदी संगठन अदालत में गए पोर्ट में चैत्र नवरात्र की चौथे दिन मास्रिंगार गौरी के दर्शन पूजन का अदिकार तब से साल में एक बार माता की पूज़ा होती हलाकि मुक्यमंत्री योगी आदितनात कई बार संकेतों में मतुरा काशी का जिक्र कर चुके बबान कुछन ने तो पहले कहा जब वो समझोता कराने के लिए गये थे माह भारत का इद्धू टालने के लिए गये थे कि देना हो तो आधा दो लेकिन इसमें भी अभी बादा है तो दे दो के वाल पाँच ग्राम लेकिन उ पाँच ग्राम लेकिन यहां तो इस समाज सेकड़ों वरसों से यहां की आस्ता के वाल तीन के लिए बात कर रही है तीन के इस सब के बीश मास्रिंगार गौरी के पट खुलने से ठीक एक दिन पहले ही उत्तर पिदेश के पूरु मुख्यमंत्री अकलेश यादों ने सोशल मीडिया पर सवाल उठाते हुए एक पोस्ट किया ये सबाल उसी बनारस के बाबा विशुनात मंदिर को लेकर है वहां तैनात सुरक्षा कर्मियों को लेकर है असल में बाबा के दर्बार में भक्तों की भीड को काबू करने के लिए जो सुरक्षा कर्मी तैनात किये गए हैं उनका ड्रेस बदला बदला सा है मंदिर में खड़े पुलिस वानों के माथे पर द्रपुंड है कुर्ता धोती धारी पुलिस वाले की गले में रुद्राक्ष की माला है शिवनामी पटका है और लाल वस्र पहरे तमाम पुलिस वाले खुबहु मंदिर के पुजारी की तरह दिखने गर्ब ग्रह में भीड को नियंद्रित कर रहे लाल भेशदारी पुलिस कर्मियों का वीडियो लगा कर अखलेश यादों ने सवाल पूछा कि पुजारी के वेश में पुलिस कर्मियों का होना किस पुलिस मैनुवल के हिसाब से सही इस तरह का आदेश देने वालों को निलंबित किया जाए। कल को इसका लाव उठा कर कोई भी ठग घोली भाली जर्दा को लूटेगा तो उत्तर प्रिदेश शासर प्रशासर क्या जवाब देखा। अख्रेश यादव की आवाज उठने के बाद तमाम समाधवादी इसका विरोध करने धर्म के खिलाफ बता रहे हैं। और जो कॉंस्ट्यूशन है उसी के माध्यम से ही हम लोग को देश को चलाना है और इस तरह के जो ये भाज़पा जो हरकते करती है ये कही ना कही मैं समझती हो लोग जागरुख हो जाएं कि किस दिशा में ये देश को ले जाना चाहते हैं। मगर सरकार को इसमें कुछ भी खलत नहीं दगा। पुलिस की दलील ये है कि अन्य जगहों से इतर मंदिल की ड्यूटी है लेहाज भक्तों को आसान दर्शन कराने के लिए ऐसी व्यवस्था होगी है। वो ने एक प्लान बनाया है कि जो भी पुलिस कर्मी याँ पर ड्यूटी कराएंगे उनकी पहले एक प्रेनी करी जाएगी। कि केस प्रकार से उनके बिहेवरल चेंजें इसमें लाए जाएं। भी खाने की पुलिस कर्मी याँ प्रदसन करती है। और यहां की जो भीड है वो शुकम दर्शन कराने के लिए इनकी जिए लगी है। पुलिस की दलीलों के बावजूर समाजबादी पार्टी की ओर से कई सवार है। और यह सवार जब माश्रिंगार गौरी के पट खुलने से पहले पारंपरिक वस्रधारी पुलिस वालों की तैनाती को अखिलेश जादों ने राजमिती की ओर मोड दिया तो लोग जानना चाहते हैं कि वो वाकई फिक्रमंद है या फिर बाद कुछ और है। भगवा पार्टी अब आक्रामक हो चुकी है। जबकि इसके उलट योगी आदेतनात मुस्लिम बहुले सीटों पर एकदम क्लियर थे। हिंदू वोटर्ज एक मुष्ट बीजेपी के साथ रहे और इसी पर फोकुस किया गया। जिस कहराना में साढ़े पांच लाख मुस्लिम बोटर हैं। उस कहराना में योगी आदेतनात ने देवी देवताओं का दिकर किया। दंगा, पलायन, माफिया और जातिवाद पर चोट की। जिस साहारनपूर में साढ़े छे लाख मुसलिम बत दाता हैं। वहाँ सीम योगी ने भगवायन राम और राम चरित मानस के जरिये चुनावी टोन सेट कर दी। संप्रदायवाद और अराजकता पर हमला बोला। जबकि अखिलेश यादव साढ़े चार लाख मुसलिम वोटर वाले पीली भीत में पहुँचने के बाद उलजे उलजे से दिखे। उन्होंने इलेक्टोरल बॉंड का मुद्दा उठाया पेपर लीक की बात की। जाच एजेंसियों पर खुब बोले। मगर जिन मुसल्मानों का अपना वोट बैंक समझते हैं उन तक अपना मैसेज नहीं पहुँचा पाए। और शायद यही वज़ा है कि 24 की पहली चुनावी रैली में अखिलेश यादव की नर्वसनेस साफ नजर आए। जबकि योग यादेतनात एक-एक बारिक पॉइंट को नोट कर रहे थे। जाता है कि मिस्सा के लिए भूल जाता है। यह घबराय हुए हैं कि नहीं घबराय हुए हैं और इसलिए घबराय हुए हैं कि दिल्ली के मुख्यमंद्री को जेल भेज दिया। जारखंड के मुख्यमंद्री जी को जेल भेज दिया। अखिलेश आदफ पिली भीत में 30 मिनट तक बोले मगर बॉडी लैंग्विज से लेकर वोटर से डिरेक्ट कम्यूनिकेशन तक बहुत कुछ मिसिंग सा नाजर आया वज़े बताई जा रही है पिली भीत से समाजवादी पार्टी का कभी न जीतना जबकि बीजेपी की लगातार चार बार से रिकार्ड तोड़ वोटों से जीत हुई है एक तरह से कहा जाए तो अखिलेश ऐसी सीट पर चुनाव परचार करने पहुंचे जहां उन्हें बीजेपी की जीत के चांस ज्यादा लग रहे हैं जबकि उसके उलट योगी अधियतनात हार को भी जीत में बदलने की पूरी कोशिश कर रहे हैं इसलिए उन्होंने कहराना और सहरनपुर में हिंदूत्वकार चला पहले परवार ठ्यवहार कोई आथा और खासतोर पर पस्यम्य उत्तर ब्रदेश में कोई भी परवस्योंनियगआ Tam कि अब कर्फू ने अब तो ध्रोंधड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती हो है तो events पहले जहां से चिलाट हो करके लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दी है न रहेगा बास न बजेगी बास उनी 2019 के चुनाव में बीजेपी सहारिनपूर सीट हार गई थी जब अखिलेश और मायावती ने मिलकर चुनाव रणा था इस बार दोनों के रास्ते अलग है पिछले तीन चुनावों को देखा जाये तो दो बार बीजेपी जीती है और एक बार बीजेपी इस सीट पर कॉंग्रेस 1984 के बाद से कभी नहीं जीत पाई है समाजवादी पार्टी का कैंडिडेट भी 2004 के बाद सहारनपूर से सांसद नहीं बना कहने के लिए भले ही 40% मुसलिम वोतर से यहां जीत हारत तै करते हों मगर इन वोट के बटने के चांस पूरे होते हैं क्यूंकि मायवती ने भी मुसलिम कैंडिडेट पर तावास बाया है और यही वज़ा है कि योगी धारा प्रवाह नजर आए अमारी सरकार ने दंगा मुक्त वातावन दिया है कर्फ्यू मुक्त उत्तर प्रदेश दिया है और दंगा और कर्फ्यू लगाने वालों की गर्मी को सांत करके आपको एक सांत वातावन दिया है बहुत सुद्ध वातावन दिया है उनको फिर से पनपने का उसर मत दीजिये कैराना में बीजेपी ने प्रदीप चौतरी को ठिकर दिया है जबकि अखिलेश यादव ने एकरा हसन को इसी तरह साहरनपूर में बीजेपी ने रागव लखन पाल तो इंडी गड़ बंधन ने इमरान मसूत चुनावी मैदान में उतारा है यारे दोनों ही सीटों पर अखिलेश यादव और राहूल गांदी को मुस्लिम कैनिडेट से ही आस नजराती है जबकि बीजेपी को लगता है कि हिंदू वोटर्स एक जुठ हुए तो फिर उनकी जीत पक्की है 2014 में रागव लखनपाल सहारनपूर तो खेराना में पडीप सिंग 2019 में इसी फैक्टर के जरिये अपना डंका बजा चुके हैं सीम योगी को अच्छी तरह मालूम है कि 80 सीटें जीपने के लिए हिंदू वोटर्स को साथ लाना है तभी तो विरोधी उनको फॉलो कर रहे हैं इम्रान मसूद मंदिर दर्शन कर हिंदू वोट पाने की मंशा लगाएं